Central bank of India के अंदर से एक नई वैकेंसी आई है और ये जो वैकेंसी है central bank of India apprentice भर्ती 2023, और ये जो अधिसूचना निकल कर आई है Central Bank of India से, जो उम्मीदवार इस सेंट्रल बैंक apprentice फॉर्म 2023 के अंदर भरना चाहते हैं उसके लिए हम लोग बात करेंगे कि ये जो फॉर्म भरने के लिए भर्ती योग्यता क्या होनी चाहिए, उम्र सीमा क्या होनी चाहिए और राज्यवार यानी स्टेट वाइज वैकेंसी क्या है और सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, इसका सिलेबस क्या है, इन तभी इन तमाम बातों पर हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं। और आप सरकारी नौकरी की तैयारी करते हैं तो आपके लिए एक नई वैकेंसी निकल कर आ चुकी है, इसलिए इस वीडियो के अंदर आप लोग अंत तक बने रहिए और जिसके अंदर की हम पूरा प्रोसेस आप लोगों को बताने वाले हैं। चलिए बिना ज़्यादा समय लिए आप लोगों से इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले Central Bank of India और ये जो वैकेंसी है central bank of India apprentice भर्ती 2023 के अंदर निकल कर आई है। महत्वपूर्ण तिथियां की बात करें, इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो ये जो फॉर्म भरने की आवेदन, फॉर्म भरने का जो शुरू होगा, आवेदन ऑनलाइन करने का शुरू, वो 20 मार्च 2023 से शुरू हो चुका है, जिसका कि ऑनलाइन आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है वो 3 अप्रैल 2023 तक आप लोग ऑनलाइन के ऑनलाइन माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। अंतिम तिथि है 3 अप्रैल 2023। परीक्षा शुल्क अंतिम तिथि है 3 अप्रैल 2023 को ये परीक्षा का अंतिम परीक्षा शुल्क जो आप जमा करेंगे उसके लिए अंतिम तिथि है 3 अप्रैल 2023। परीक्षा की जो निर्धारित तिथि है इस वैकेंसी का, Central Bank of India के लिए जो वैकेंसी आई है और इस वैकेंसी के लिए जो परीक्षा की तिथि आयोजित होने वाली है सेकेंड वीक अप्रैल, अप्रैल यानी कि अप्रैल के दूसरे सप्ताह में संभावित है कि ये परीक्षा आयोजित होने वाली है। और एडमिट कार्ड जो है बिफोर एग्जामिनेशन, एडमिट कार्ड विभाग के वेबसाइट पर एग्जाम के कुछ दिन पहले अपलोड किया जाएगा। ये तो कुछ महत्वपूर्ण जानकारी central bank of India apprentice भर्ती 2023 से संबंधित इंपॉर्टेंट डेट्स की बात की, इसी से संबंधित और आगे बात करते हैं। इस फॉर्म के लिए एप्लीकेशन फी की बात करें तो application fee general OBC EWS के लिए आठ सौ रुपये का पेमेंट करना है। वहीं पर एससी एसटी के लिए छः सौ रुपये का पेमेंट करना होगा। ऑल कैटेगरी फीमेल्स के लिए छः सौ रुपये का पेमेंट करना है, यानी किसी भी कैटेगरी की महिलाएं कैंडिडेट्स को छः सौ रुपये का पेमेंट करना है। और पेमेंट मोड जो है pay the examination fee throughout debit card, credit card, net banking fee mode only, यानी किसी भी प्रकार के ऑनलाइन माध्यम से ही आप फी पेमेंट कर सकते हैं। इसके लिए तो आप क्रेडिट कार्ड या फिर क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या किसी भी ऑनलाइन माध्यम से आप लोग फी पेमेंट कर सकते हैं, जिसके लिए कि अलग-अलग कैटेगरी के लिए अलग-अलग फी पेमेंट करना है।
एज लिमिट की बात कर लें, central bank of India apprentice भर्ती 2023 के जो वैकेंसी है इसमें एज लिमिट एज ऑन 31 तीन 2023 यानी कि 31 मार्च 2023 की डेट से आपका मिनिमम एज जो है यानी न्यूनतम उम्र 20 वर्ष होना चाहिए और मैक्सिमम उम्र जो है वो 28 वर्ष होना चाहिए, यानी 20 वर्ष मिनिमम है और ये 28 वर्ष जो है मैक्सिमम उम्र है। और ये किस तिथि को होना चाहिए तो ध्यान रखिएगा 31 मार्च 2023 को न्यूनतम उम्र 20 वर्ष और अधिकतम उम्र 28 वर्ष होना चाहिए। एज रिलैक्सेशन की बात करें तो central bank of India apprentice requirement rules के अनुसार गवर्नमेंट के द्वारा जो छूट में निर्धारित दिया गया है वो भी इसके अंदर लागू होगा। इसके अंदर अगर छूट की बात करें, उम्र सीमा में छूट की बात करें तो एस सी एस टी के लिए 5 वर्ष का छूट है, वहीं पर ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर के लिए 3 वर्ष का छूट है, वहीं पर पीडब्ल्यूबीडी के लिए 10 वर्षों का छूट है। पर्सनल अफेक्टेड बाय उन्नीस सौ चौरासी रॉयट्स के अनुसार ये 5 वर्ष का छूट है। उसी तरह widow discovered women and women legally इस तरह के लोगों के लिए 35 वर्ष से अप टू 40 इयर्स के लिए भी छूट है। तो ये कुछ बात हम लोग कर लिए एज रिलैक्सेशन की बात में और न्यूनतम एज और मैक्सिमम एज की बात। इसी से संबंधित और भी जानकारी हम लोग आगे पढ़ते हैं, देखते हैं क्या जानकारी है। आगे बात करें central bank of India apprentice भर्ती 2023 में वैकेंसी डिटेल्स की बात करें तो इसमें देखिए एक तरफ में पोस्ट नेम है, टोटल पोस्ट है, bank of Maharashtra apprentice eligibility यानी कि जो central bank of India के अंदर से जो एलिजिबिलिटी है वो भी देख लेते हैं। सबसे पहले बात करें पोस्ट जो है apprentice इन वेरियस स्टेट, अलग-अलग स्टेट से अलग-अलग पोस्ट के लिए apprentice है ये। और टोटल पोस्ट की बात है, टोटल पोस्ट 5000 है। ध्यान रखिएगा ये टेंटेटिव हो सकता है कि इसमें ये पोस्ट में घट भी सकता है और ये बढ़ भी सकता है। और एलिजिबिलिटी की बात कर ले दोस्तों तो हम लोग bachelor degree in any stream in any recognised university in India, यानी कि भारत के किसी भी यूनिवर्सिटी के अंदर किसी भी स्ट्रीम में आप लोगों के पास बैचलर डिग्री होना चाहिए, यानी ग्रेजुएशन की डिग्री किसी भी यूनिवर्सिटी के अंदर से होनी चाहिए। साथ में ध्यान रखिएगा knowledge of applied state local language, जिस राज्य से आप अप्लाई करना चाहते हैं तो वहां का लोकल लैंग्वेज जानकारी आपको होना चाहिए। More eligibility details read notification, इसके अलावे और जो भी नोटिफिकेशन और भी डिटेल जानना चाहते हैं तो आप नोटिफिकेशन के माध्यम से उसको अच्छे से पढ़ के जान सकते हैं। वैसे जो जरूरी था वो हम आप लोगों को बता रहे हैं। ये कुछ एलिजिबिलिटी की बात करें और भी आगे डिटेल्स इसका हम लोग जानते हैं।
आगे हम लोग स्टेट वाइज वैकेंसी डिटेल की बात करें कि अलग अलग स्टेट से अलग अलग वैकेंसी है। इस तरह से अगर हम लोग बात करें, एक तरफ में देखिए स्टेट्स है और एक कॉलम में आप लोगों का कैटेगरी यूआर यानी जनरल है, एक दूसरे कैटेगरी में ईडब्ल्यूएस है, तीसरे कैटेगरी में ओबीसी है, चौथे कैटेगरी में एससी है, चौथे कॉलम में एसटी है और टोटल है। इस तरह से ये टोटल पोस्ट की बात किया जा रहा है, किस स्टेट से कितने पोस्ट हैं और किस कैटेगरी में कितने पोस्ट हैं। तो केवल ध्यान रखिएगा दोस्तों, हम इसमें किस स्टेट में कितने पोस्ट है वो बता दे रहे हैं। वैसे आप लोग अगर देखना चाहते हैं तो यहाँ से देखिए पूरा स्पष्ट दिखाई पड़ रहा है कि यूआर के लिए कितने पोस्ट हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए कितने पोस्ट है, ओबीसी, एससी, एसटी के लिए अलग अलग कॉलम बना हुआ है, किसमें कितना सीट है, कितने वैकेंसी है। अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश में टोटल पोस्ट जो है वो 615 पोस्ट है केवल उत्तर प्रदेश में। बिहार की बात करें तो बिहार में टोटल बिहार में 526 पोस्ट है। उसी तरह मध्य प्रदेश में टोटल पोस्ट की संख्या की बात करें तो 502 पोस्ट है मध्य प्रदेश में। उसी तरह दिल्ली की बात करें, दिल्ली में टोटल पोस्ट की संख्या 141 है। राजस्थान में टोटल पोस्ट की संख्या एक सौ बयानवे है। छत्तीसगढ़ का जो टोटल पोस्ट है वो 134 है। चंडीगढ़ में टोटल पोस्ट की संख्या 43 यानी 43 है। हरियाणा में टोटल पोस्ट की संख्या 108 है। पंजाब में टोटल पोस्टों की संख्या 150 है। गुजरात में टोटल पोस्ट 342 है। झारखंड की बात करें तो झारखंड में टोटल पोस्ट जो है 146 है। जम्मू कश्मीर में टोटल पोस्टों की संख्या 26 है। हिमाचल प्रदेश में टोटल पोस्ट जो है वो 63 यानी तिरसठ है। तमिलनाडु में टोटल पोस्ट की संख्या 230 है। पांडिचेरी में टोटल पोस्ट की संख्या एक है। केरला के अंदर जो टोटल पोस्ट की संख्या 136 है। उत्तराखंड के अंदर जो टोटल पोस्टों की संख्या एक सौ, केवल इकतालीस, फोर्टी वन है। असम में टोटल पोस्ट 135 है। मणिपुर में टोटल पोस्ट की संख्या 9 है। नागालैंड के अंदर टोटल पोस्ट की संख्या 7 है। अरुणाचल प्रदेश में टोटल पोस्ट की संख्या 8 है। मिजोरम में टोटल 2 पोस्ट है। मेघालय के अंदर टोटल 8 पोस्ट है। त्रिपुरा के अंदर टोटल पोस्ट की संख्या 6 है। कर्नाटका के अंदर 115 पोस्ट है। तेलंगाना के अंदर 106 पोस्ट है। आंध्र प्रदेश में टोटल पोस्ट 141 है। ओडिशा के अंदर टोटल पोस्ट की संख्या 112 है। वेस्ट बंगाल यानी पश्चिम बंगाल के अंदर टोटल पोस्ट की संख्या तीन सौ बासठ है। अंडमान निकोबार में एक पोस्ट है। सिक्किम के अंदर 16 पोस्ट है। गोवा के अंदर 44 पोस्ट है।
महाराष्ट्र के अंदर छह सौ उनतीस पोस्ट है, दादर नगर हवेली और दमन द्वीप के अंदर टोटल तीन पोस्ट है। इस तरह से टोटल पोस्टों की संख्या अभी जो है वो पाँच हजार है और ये पोस्टों की संख्या घट भी सकता है और भी बढ़ भी सकता है। तो आप जिस राज्य के आसपास हैं, जिस राज्य के अंदर आप लोकल लैंग्वेज का जानकारी है, उस राज्य के अंदर आप इस फॉर्म के ऑनलाइन माध्यम से ऑनलाइन करके आप इस नौकरी के लिए एक कदम और आगे बढ़ा सकते हैं। तो इस तरह की एक छोटी सी जानकारी हम आप लोगों के लिए लेकर आए। हमें उम्मीद है कि ये वीडियो आप लोगों को जरूर पसंद आया होगा और यदि आप इस फॉर्म को भरने के योग्यता रखते हैं, एलिजिबिलिटी है आपके पास, तो इस फॉर्म को आप जरूर भरिए। तो आज की जानकारी इतना ही, अगली जानकारी के साथ फिर दूसरे दिन मिलते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।